बहुत Strong Belief है इस बात पर। ये मेरा अपना ये मेरा अपना अंदाज़ा है, ये मेरा अपना अंदाज़ा है और आप भी अपना अंदाज़ा, आप अगर आप मुंबई से है, महाराष्ट्र से है, तो आप कमेंट में बताइए कौन सी पार्टी कितनी सीटें जीत रही है। मेरी नज़र में यहाँ पर देखिए बीजेपी 100 सीटें जीतेगी, शिवसेना 15 सीटें जीतेगी, शिंदे की जो शिवसेना है, और एनसीपी 13 सीटें जीतेगी। क्योंकि शिवसेना एनसीपी ज़्यादा सीट मेरे हिसाब से नहीं जीत रही, क्योंकि ये लोग पार्टी टूट कर बनी है, समझ रहे ना, इसीलिए जो एनडीए है वो 128 सीटों पर सिमट जाएगी। जबकि महाविकास अघाड़ी में कांग्रेस 66 सीट, शिवसेना उद्धव ठाकरे की 45 सीट और एनसीपी जो शरद पवार की वो 40 सीटें जीतेंगी, जो कि महाविकास अघाड़ी को एक सीटें जिताकर उनको सरकार बनाने में मदद करेगी। और AIMIM अगर महाराष्ट्र के मुसलमानों ने धोखा नहीं दिया है, दगा नहीं किया है, गद्दारी नहीं की है, पैसों में नहीं बिके हैं या फिर कांग्रेस के झांसे में अगर नहीं आए हैं, तो AIMIM 9 सीट पक्का जीत रही है। लेकिन अगर वहां पर धांधली हुई है, पैसे बटे हैं या फिर मुसलमानों ने 70 साल वाली गलती फिर से दोहरा दी है, तो AIMIM 3 से 5 सीटें जीत रही है। ये मेरा आकलन है। अब आप सब मुझे कमेंट पर बताइए कि आपकी नज़र में कौन सी पार्टी कितनी सीटें जीत रही है। ठीक 24 घंटे बाद ये कंफर्म हो जाएगा कि किसकी सरकार बन रही। तब तक आप कमेंट पर अपना अनुभव बिल्कुल रखिए। हो सकता है आपका एग्जिट पोल या फिर आपका ओपिनियन पूरा मैच हो जाए रिजल्ट से। अगर जिसका पूरा रिजल्ट होगा इंशाल्लाह उसका स्क्रीनशॉट लेकर मैं जरूर उसकी प्रशंसा करूंगा। अब देखिए बात उन लोगों की जिन्होंने चुनाव में अपनी जान झोंक दी है, वो है AIMIM के 16 शक्तिशाली उम्मीदवार। देखिए जिन लोगों ने भी AIMIM के टिकट से महाराष्ट्र में चुनाव लड़ा है, हार जीत होती रहेगी। अब हारो या जीतो या कोई सीट भी ना भी।